बिग बॉस 11 में बहतरीन फारी खेलने के बाद अब हर्याना के मश्हूर डांसर सपना चौधरी एक बाद फिर सुर्खियों में है हाल ही में सपना ने अपनी डेब्यू फिल्म की शूटिंग शुरू की है इस फिल्म में सपना अभिनेता अभय देवल के साथ नज़र आएंगी इसके अलावा सपना ने टीवी और फिल्मों के लिए भी कई आइटम सॉंग्स शूट कर लिये है बिग बॉस ने सपना को पैसा और नाम दोनों दिया हाल ही में सपना ने बिग बॉस से जुड़ी कई दिलचस्ट बाते शेयर की है सपना चौधरी ने सूपरस्टार सलमान खान के बारे में भी एक बड़ा बयान दिया है सपना चौधरी ने शो के होस्त सलमान खान के बारे में बताया सलमान ने किसी की बेज़िती करने में कोई कसर नहीं छोड़ी लेकिन मुझे कभी पलट कर जवाब नहीं दिया वो दिल के बहुत अच्छे इंसान है सपना ने अपनी शादी के सवालों पर कहा कि उनकी मान रिष्टे लेकर आती रहती है लेकिन वो मना कर देती है सपना का कहना है कि उन्हें शादी की कोई जल्दबाजी नहीं है सपना ने ये भी बताया कि उनका बिग बॉस के घर में मन नहीं लगता था सपना ने कहा मुझे बिग बॉस के घर में अच्जस्ट होने में दिक्कत हो रही थी इसलिए जब मैं शो से बाहर हुई तो मुझे बिलकुल भी दुख नहीं हुआ सपना ने अपना एक्सपीरिंस शेर करते हुए कहा कि बिग बॉस के घर में जाने के बाद बाहर की दुनिया याद नहीं रहती ना मुबाइल फून याद रहता है और ना ही कोई काम अभी विडियो को लाइक करें शेर करें और अभी चानल को सबस्क्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई